हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम चटपटी, मसालेदार और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हलवाई स्टाइल भंडारे वाले आलू की सब्ज़ी की रेसिपी, जो बिना प्याज और लहसुन के बनती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये सब्ज़ी पूरी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो देर किस बात की, चलिए बनाना शुरू करते हैं। हलवाई स्टाइल आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए गैस ऑन करके कढ़ाई में तीन से चार बड़े चम्मच तेल डाल देंगे और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो अब हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे और गैस का फ्लेम लो रखें ताकि कोई भी चीज़ें जले नहीं। और अब साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई छोटा चम्मच हींग, आधा छोटा चम्मच सौंफ, आधा छोटा चम्मच मेथी दाना और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक बड़ा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देंगे। और अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करके हम लो फ्लेम पर थोड़ा सा पका लेंगे, बस कुछ सेकंड के लिए। तो सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मैं यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का यूज़ कर रही हूँ, ये कम तीखी होती है। इसे अच्छे से मिक्स करके हम लो फ्लेम पर तेल के साथ थोड़ा सा भून लेंगे। ऐसा करने से सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आता है। बस कुछ सेकंड के लिए इसे मिक्स करके थोड़ा सा भून लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे चार मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने यहाँ पर कद्दूकस करके लिया है, तो इसे डाल देंगे। आप टमाटर को मिक्सी में पीस कर ना डालें, कद्दूकस करके डालें। और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब टमाटर को अच्छे से मिक्स करके हम मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, जिससे कि टमाटर अच्छे से पक जाए। तो टमाटर को मैंने दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। टमाटर हमारे थोड़े से पक गए हैं। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। और मसालों को टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम इन मसालों को छः से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढककर पकाएंगे या इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि मसालों से तेल अलग ना हो जाए। टमाटर और मसालों को पकाते हुए मुझे छः से सात मिनट हो गया है। मसालों से तेल अलग हो गया, आप देख सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि मसाले हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसमें आलू डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के छः उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को ऐसे हाथों से तोड़कर डाल देंगे। आलू को चाकू से कट करके नहीं डालना है, बस हाथों से आलू को ऐसे बड़े और छोटे टुकड़ों में तोड़कर डाल दें। सिंपल।
और आलू को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। ऐसा करने से सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो आलू को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है, तो अब इसमें हम पानी डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर दो कप पानी डाल रही हूँ। आपको सब्ज़ी में कितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और साथ में एक बड़ा चम्मच Kasuri Methi डाल देंगे। Kasuri Methi को हाथों से क्रश करके डाल दें ताकि इसका फ्लेवर अच्छे से सब्ज़ी में आ जाए और अच्छे से मिला देंगे और सब्ज़ी को हम ढककर तीन से चार मिनट लो फ्लेम पर पकाएंगे। चार से पाँच मिनट मैंने सब्ज़ी को ढककर अच्छे से पका लिया है और ग्रेवी भी अच्छे से थिक हो गई, आप देख सकते हैं। तो इससे ज़्यादा हम इसे और नहीं पकाएंगे क्योंकि ये ठंडी होने के बाद में और थिक हो जाएगी। तो अब गैस बंद कर देंगे और इसमें बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। सब्जी को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच Desi Ghee, अच्छे से मिला देंगे। आप देख सकते हैं कि सब्जी का कलर कितना अच्छा आया है। तो सब्जी हमारी बनकर तैयार है, सर्विंग बोल में निकालेंगे। और ये लीजिए हमारी चटपटी मसालेदार हलवाई स्टाइल आलू की सब्जी बनकर तैयार है। आपने देखा कि इसे बनाना कितना आसान है। आप इसे गर्मा-गर्म पूरी के साथ सर्व करें, ये सब्ज़ी पूरी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद में पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।